नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है vikram और मैं आपका दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel gold IQ पे। दोस्तों, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि हम जब भी गोल्ड लेने जाते हैं तो गोल्ड के कैरेट, गोल्ड का भाव, ये सारी चीज़ों का हमको बहुत सा जो है कन्फ्यूज़न होता है। तो आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि गोल्ड के कैरेट क्या होते हैं और गोल्ड के कैरेट से purity का कैसा एक मतलब जुड़ाव सा है। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ जो हम लोगों को गोल्ड जब हम बाई करने जाते हैं तो कौन से कैरेट का गोल्ड लें, तो गोल्ड जो होता है कैरेट में उसकी जो होती है purity छुपी हुई होती है। तो सबसे पहली जो चीज़ होती है वो ये होती है कि gold carat कौन सा हम लोगों को बाई करना चाहिए और कितने कैरेट में कितना गोल्ड हो, जो होता है वो प्योर होता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग आपको एक डिटेल में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि गोल्ड के कैरेट से हम लोग उसकी purity कैसे निकाल सकते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि आप मुझे ये बताइए कि अगर आपके पास सौ पेन है और उसकी वैल्यू अगर चौबीस रुपये है तो एक पेन की जो वैल्यू है वो कितनी होगी? बहुत इजी सवाल है, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा और इस चीज़ का क्या लिंक है मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये जो गोल्ड में कैरेट जो है वो आया कहाँ से। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कैरेट जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। जैसे डायमंड में जो कैरेट होता है उसका सम, उसका जो संबंध होता है वो होता है वेट से, और गोल्ड में जो कैरेट होता है उसका संबंध होता है purity से। तो हज़ारों साल पहले जर्मन का एक कॉइन था, जर्मनी में एक कॉइन था जिसको मार्क कहा जाता था, और उस मार्क का जो वेट था वो था 24 कैरेट यानी कि 4.8 ग्राम। तो जब भी कोई गोल्ड खरीदने जाता था या फिर कोई सोनार गोल्ड के बारे में बताता था तो ये कहा ये कहा जाता था कि ये बिल्कुल 24 कैरेट का गोल्ड है। मतलब जितना का मार्क purity या फिर वेट रखता था उतना ही मतलब इसकी purity है। तो मार्क जो बहुत प्रचलित कॉइन हुआ करता था, इसके लिए जो है मार्क से ये चीज़ जुड़ गई और कैरेट जो है वो सामने आया। तो ये जो फनी टाइप का जो purity का जो यूनिट है वो मार्क से रिलेटेड है, यानी कि जर्मन कॉइन जो होता था मार्क उससे रिलेटेड है। अब आप जैसा मैंने पहले आपको बताया कि कैरेट में जो होता है दो टाइप के कैरेट होते हैं, एक होता है वेट में, एक होता है purity में। तो गोल्ड में purity के लिए कैरेट का यूज़ होता है। तो जब गोल्ड में purity के लिए कैरेट का यूज़ होता है तो एक सिंपल फंडा है कि मान के चलिए आप 22 कैरेट purity का गोल्ड बाई करने के लिए जा रहे हैं, तो उसमें क्या होता है, जैसे आप मान के चलिए एक जो कैरेट है उसकी purity आपको पता होनी चाहिए, वो होती है 4.166। मतलब 24 कैरेट जो गोल्ड होता है वो 100% प्योर होता है। तो अगर सपोज टू बी आप 100 को डिवाइडेड बाई कर देंगे 24 तो क्या आएगा 4.166। ये 4.166 जो होती है वो एक कैरेट की purity होती है। हालांकि मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि 9 कैरेट तक गोल्ड नहीं माना जाता कोई भी चीज़ को। जैसे 9 कैरेट का अगर मान के चलिए आपके पास कोई कॉइन है तो उसको गोल्ड नहीं माना जाएगा, क्योंकि वो बिलो 50 जो मतलब purity होती है वो कोई दूसरा ही मैटर। मान के चलिए हमें जो है बाईस कैरेट का गोल्ड जो है बाई करना है।
हो जाएगा।
तो 22 कैरेट का गोल्ड बाई करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले उसकी 22 कैरेट में जो purity है वो कितनी है वो पता हम लोगों को होनी चाहिए। तो सबसे पहले जब भी हम लोग 22 कैरेट को 24 से डिवाइड कर देंगे, मतलब कि मान के चलिए 24 हंड्रेड परसेंट प्योर है, तो क्या करना होगा, 22 डिवाइडेड बाई 24 इज इक्वल टू जो भी आएगा इंटू हंड्रेड, मतलब ये जो रहेगी उसकी purity रहेगी। जैसा कि मैं आपको स्क्रीन पे मतलब स्क्रीनशॉट्स दिखाते रहूँगा कि कैसे हम लोग ये कर सकते हैं। तो 22 डिवाइडेड बाई 24 इंटू हंड्रेड मतलब 91.66, ये हो गई 22 कैरेट की purity. अब मान के चलिए अपने को 18 कैरेट का मतलब मान के चलिए निकालने का है purity, तो 18 कैरेट के लिए 18 डिवाइडेड बाई 24 इंटू हंड्रेड मतलब 75, ये हो गया 18 कैरेट की purity. तो इस प्रकार से हम लोग जो है गोल्ड की purity निकाल सकते हैं। और जैसा कि हम मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि आपके पास मान के चलिए 100 पेन है जिसकी प्योर जिसकी प्राइस जो है चौबीस रुपये है, तो एक पेन की प्राइस क्या होगी, तो एक पेन की जो प्राइस होगी 4.166 होगी। वैसे ही हम लोग कैरेट में भी सेम ये कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं कि अगर आपके पास में चौबीस कैरेट का गोल्ड है वो हंड्रेड परसेंट प्योर है, तो एक कैरेट गोल्ड जो है वो कितना प्योर है, तो एक कैरेट जो गोल्ड है वो है 4.166। तो 4.166 को आप मान के चलिए 18 कैरेट, 19 कैरेट, 20 कैरेट, 21 कैरेट से गुना करेंगे तो आपको जो है उसकी रियल purity मिल जाएगी। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और गोल्ड और सिल्वर से जुड़ी और भी जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिए, क्योंकि मैं गोल्ड से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें जो है आपके सामने लाता रहूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.